दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है NOC. NOC कब मिलता है, इसका प्रोसेस क्या है, और साथ ही साथ अगर आप कोई भी लोन सेटलमेंट करते हो या फिर फोरक्लोज करते हो तो उस सिनेरियो में क्या NOC मिलता है और NOC अगर मिलता है तो उसका टाइम कितना दिन लगता है, ये सारा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। सो वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल में अगर नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक बटन को जरूर प्रेस करिएगा। NOC का जो फुल फॉर्म होता है नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, कभी कभार इसको ndc भी बोला जाता है। ndc मतलब नो ड्यू सर्टिफिकेट। डिपेंड करता है लोन कंपनी के ऊपर। के लिए अगर आप कोई भी लोन क्लोज करते हो तो उस सिनेरियो में आपको ndc या फिर NOC मिल जाता है और इसका टाइम होता है within fifteen to thirty days. ये हर कंपनी का अलग अलग टाइम रहता है, कोई कोई तुरंत में सेंड कर देता है, कोई कोई दस दिन, कोई कोई एक हफ्ता। तो मैं मैक्सिमम टाइम लगता है वो होता है दोस्तों थर्टी डेज़ का। तो तीस दिनों के अंदर अंदर आपको ndc या फिर NOC मिल जाएगा। और यहाँ पे जो मोड होता है दोस्तों, ये आपको पहले फिजिकल भेजा जाता था, लेकिन आज के टाइम में आपको ये आ, मिल जाएगा आपको बाय ईमेल। लेकिन अगर आप कोई टू व्हीलर या फिर फोर व्हीलर वगैरह अगर आप लोन लेते हो तो उस सिनेरियो में आपको फिजिकल कॉपी भी मिल जाता है। तो ये तो रह गया आपका लोन क्लोज सिनेरियो में, और इसका टैट मतलब कितना टाइम के अंदर मिलता है वो आपको पता चल गया होगा। आप बात करते हैं अगर आप लोन फोरक्लोज करते हो क्या उस सिनेरियो में आपको सेम प्रोसेस है? बिल्कुल, अगर आप लोन फोरक्लोज या फिर प्री क्लोज करते हो तो सेम प्रोसेस है। अगर आप लोन क्लोज करते हो जैसा टाइम मैंने बताया विद इन थर्टी डेज, और जो भी मैंने बताया वो सेम टू सेम है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। आप बात करते हैं अगर आप कोई लोन सेटलमेंट कराते हो, क्योंकि आज के टाइम में ऐसे बहुत लोग होंगे जिनका लोन सेटलमेंट हुआ है, तो उस सिनेरियो में क्या NOC या फिर ndc मिलता है? लोन सेटलमेंट कराते हो तो सेटलमेंट में आपको ही पता है कि आप जो टोटल आउटस्टैंडिंग है उसका कुछ अमाउंट आप पे करते हो, जिसमें कंपनी बोल देते चलो हम आगे से आपका कोई लोन रिकवरी का प्रोसेस चालू नहीं रखेंगे, और सेटलमेंट होकर फिर उसको लोन को जो है आपको सेटल हो जाता है। लेकिन ndc या फिर NOC इस सिनेरियो में आपको नहीं मिलता है। आप यहाँ पे फिर आपके पास प्रूफ किया रहा है कि आपने सेटलमेंट किया, तो इस सिनेरियो में आपको एक लेटर दिया जाता है जहाँ पे सेटलमेंट लेटर बोला जाता है। उस लेटर में आपको सारा इन्फॉर्मेशन लिखा रहता है कि आपने कितने का टोटल लोन था, कितने अमाउंट में आपको सेटलमेंट हुआ है और कब का पैसा देना है, ये सारा इन्फॉर्मेशन रहता है। लेकिन आपको NOC नहीं दिया जाता है कि आपका लोन में कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। तो कुछ कुछ सिनेरियो में, rare of the rarest scenario में NOC दिया जाता है। लेकिन वहाँ पे मैं बता देना चाहूँगा कि जहाँ पे सेटलमेंट करते हो वहाँ पे स्टेटस में सेटल बोल के लिखा आता है, लेकिन अगर आपको ndc या फिर NOC दिया जाता है तो उस सिनारियो में आपका लोन क्लोज बोल के लिखा आएगा। सो अगर आपको NOC मिला है तो डेफिनेटली आपको जो है आपका लोन क्लोज होना चाहिए, ना कि सेटल बोल के लिखा आएगा। तो वो भी एक बार आप वेरीफाई कर लीजिएगा। लेकिन 99% सिनारियो में सेटलमेंट करते वक्त आपको NOC या फिर ndc नहीं मिलता, क्योंकि आपने ड्यू तो पूरा क्लियर नहीं किया ना, तो आपको नो ड्यू सर्टिफिकेट कैसे देगा कंपनी, ठीक है। तो इसके लिए आपको ndc नहीं दिया जाता है सेटलमेंट करते वक्त, लेकिन हाँ सेटलमेंट लेटर जरूर दिया जाता है जो कि आपको ईमेल में भेजा जाता है, तो वो आप रख दीजिएगा। विदाउट सेटलमेंट लेटर आप कोई भी लोन सेटलमेंट नहीं हो सकता। तो आई, आई होप दोस्तों अभी आपको ये पूरा जो है इशू क्लियर हो चुका होगा, क्योंकि यूट्यूब में बहुत सारा ऐसा वीडियो मैंने देखा जहाँ पे फॉल्स या फिर मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन दिया जाता है, जहाँ पे बोला जा रहा है कि आप सेटलमेंट करने के बाद NOC या फिर ndc आपको मिल जाएगा, तो वो गलत इन्फॉर्मेशन है। तो आई होप इस वीडियो के बाद आपको पूरा इन्फॉर्मेशन मिल चुका होगा। सो दोस्तों हम मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ इन्फॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।